Hello friends, yummy food and recipes में आपका स्वागत है, जहां बनती है हेल्दी एंड डिलीशियस रेसिपीज़। तो देखिए, आज मैं बनाने वाली हूँ methi से एक रेसिपी। methi ठंड के समय में methi की बहुत गुणकारी होती है। methi खाना बहुत ही अच्छा होता है। methi खाने से जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द, ये सब ठीक होता है। लेकिन methi बहुत लोग पसंद नहीं करते क्योंकि कसैलापन होता है उसमें। तो आज हम methi को इस तरह से बनाएंगे कि ये बिल्कुल भी कसैली नहीं लगेगी। तो ये देखिए, सबसे पहले मैंने methi में डाल दिया है एक गिलास के लगभग पानी और इसे अच्छे से डिप कर दिया है। एक बार हम इस तरह से इसे धो लेंगे और फिर दोबारा से इसमें पानी डाल करके इसको छोड़ेंगे और इसमें डाल दूंगी मैं आधे चम्मच के लगभग नमक। नमक डाल करके इसे हम 10 से 15 मिनट के लिए इसी तरह से पानी में डुबा कर छोड़ देंगे, तो जिससे क्या ऐसा कसैलापन निकल जाएगा। मैंने दो gajar को लंबा लंबा टुकड़ों में काट लिया है। gajar को इसी तरह से लंबे लंबे और मोटे मोटे टुकड़ों में काट लेना है और साथ में दो प्याज को भी मैंने लंबे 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 टुकड़ों में काट लिया है। साथ में एक हरी मिर्च को बारीक काट लिया, चार पांच लहसुन की कलियां को काट लिया और एक इंच अदरक के टुकड़े को घस के रख लिया है। और अब देखिए, ये methi इतनी देर में अच्छे से फूल चुकी है। अब हम इसे धो करके इसका पानी निकाल देते हैं। तो ये देखिए, ये मैंने methi को धो करके अब बारीक बारीक काट लिया है। तो चलिए अब आगे का प्रोसेस शुरू करते हैं। तो गैस पर मैंने चढ़ा दी है कढ़ाई और गर्म होने के लिए छोड़ दी है। जब ये कढ़ाई गर्म हो जाए तो इसमें मैं डाल दूँगी एक बड़ा चम्मच तेल। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा, तेल को गर्म होने के लिए छोड़ दिया है। तेल हम जब अच्छे से एकदम अच्छे से गर्म हो जाए तो उसके बाद हम इसमें डालेंगे दो तेज पत्ते और साथ में डाल देंगे दो सूखी हुई लाल मिर्च। और इसके साथ अब मैं डाल रही हूँ आधे चम्मच के लगभग जीरा और वन फोर टी स्पून राई। और अब मैं डाल रही हूँ एक चुटकी हींग। हींग मैंने लगभग बहुत ज़रा से डाली है। और अब इन सब चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसके साथ ही अब मैं डाल दे रही हूँ इसमें जो लहसुन हमने बारीक काट के रखा था वो सारा लहसुन हम डाल देंगे। लहसुन को थोड़ा सा पकने के बाद इसमें अब मैं डाल दूँगी हरी मिर्च और इसके साथ ही अब हम डाल देंगे इसमें अदरक। अदरक जो हमने घस के रख रखी थी वो अदरक मैंने इसमें डाल दी है। अब इन तीनों चीज़ों को खूब अच्छे से हम हल्का सा भून लेंगे ताकि सबका कच्चापन निकल जाए। खास करके लहसुन का कच्चापन बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए उसको हल्का सा भून करके सौते कर लेंगे। इसके बाद अब मैं डाल दे रही हूँ इसमें जो हमने प्याज काट कर रखे थे वो सारे प्याज मैंने इसमें डाल दिए। और अब प्याज को डाल करके हम थोड़ा सा तेज़ आंच पर ही भूनेंगे जब तक कि थोड़ा सा इसका कलर ना चेंज हो जाए और ये सॉफ्ट ना हो जाए, तब तक हम इन्हें भूनेंगे। देखिए प्याज का कलर थोड़ा चेंज हो गया, हल्का गुलाबी सा कलर आ गया है। तो इसको इतना ही बस भूनना है कि इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाए। हल्का कलर चेंज होने के बाद इसमें मैंने डाल दी है सारी gajar. जो दो gajar को लंबे लंबे मैंने काट के रखे थे वो सारे gajar के पीसेस इसमें डाल दिए। अब इन दोनों को हम अच्छे से मिक्स करते हुए लगभग एक मिनट तक तेज़ आंच पर ही भूनेंगे।
देखिए एक मिनट हो गए हैं तो कैसे गाजर भी थोड़ी, गाजर का भी कलर देखिए कितना अच्छा चेंज हो गया है, गाजर एकदम चमकने लगी है। इस टाइम मैं इसमें डाल दे रही हूँ आधे चम्मच के लगभग हल्दी पाउडर, बिल्कुल हल्की सी लाल मिर्च और साथ में एक चम्मच धनिया पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार। और इसके साथ ही अब मैं डाल दे रही हूँ इसमें एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और आधे चम्मच के लगभग गरम मसाला। इन सब सारे मसालों को डालने के बाद हम इसमें बहुत अच्छे से इस मसाले से इसको मिक्स करेंगे ताकि सारा मसाला सब्जी में अच्छे से लग जाए। और इसे हल्का सा भूनते हुए पहले भून लेंगे ताकि मसाला कच्चा ना रहे। और बस इसी तरह सूखे ही हम इसे ढक देंगे और आंच को बिल्कुल स्लो कर देंगे। आंच बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे दो से तीन मिनट हम पकाएँगे। गाजर हल्की सी पकेगी लेकिन मसाला बहुत अच्छा भून जाएगा। जब ये खूब अच्छे से भून जाएगा तब मैं इसमें डाल दूँगी एक ग्लास के लगभग पानी। पानी डाल करके हम इसे एक बार चला करके एक उबाल आने पर इसे वापस से हम इसे ढक देंगे। ढक कर इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक कि गाजर बिल्कुल सॉफ्ट ना हो जाए। ये देखिए गाजर और पानी, गाजर पानी में बिल्कुल सीज चुकी है। देखिए इतनी अच्छे से इसमें आ गया है। मैं इसे हल्का सा और ढक दे रही हूँ। अब देखिए, अब आप इसका कलर भी देखिए कितना अच्छा हो गया है। अब इस समय मैं इसमें डाल दे रही हूँ methi के पत्ते। सिर्फ methi के पत्ते को मैंने ऊपर से इसे ऐसे ही बिछा देना है। इसके बाद इसे अभी हम बिल्कुल छेड़ेंगे भी नहीं, बिल्कुल चलाएंगे नहीं, बस इसे ऐसे ही डाल करके ढक देंगे। दो से तीन मिनट के बाद आप देखेंगे कि methi के पत्ते बिल्कुल अपने आप ही नीचे की ओर चले गए हैं, बिल्कुल एकदम पिचक गए हैं, एकदम उसमें ही मिक्स हो गए हैं। इसी, इसी तरह से methi को हमें डालना है, बिल्कुल चलाना नहीं है स्टार्टिंग में। तो देखिए अब हमारी सब्जी बिल्कुल दो से तीन मिनट के बाद इसमें जो पानी है, अब इसे तेज़ आंच पर इस पानी को हमें बिल्कुल सुखा देना है। जब पानी सूख जाए तो इस टाइम मैं डाल दे रही हूँ दो चम्मच के लगभग मलाई। घर की फ्रेश क्रीम को मैंने फेंट लिया है और वो फ्रेश क्रीम मैंने इसमें डाल दी है। अब देखिए आप इसका कलर और टेक्सचर बिल्कुल चेंज हो जाएगा, ये एकदम क्रीमी टेक्सचर आ जाएगा और खाने में भी इसका टेस्ट एनहेंस हो जाएगा। तो अब आप देख रहे हैं हमारी ये सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है, गाजर और methi ki sabzi एकदम बिल्कुल रेडी है हमारी। इसे अब हम बाउल में सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए मैंने बाउल में इसे निकाल लिया है, बिल्कुल इसमें पानी नहीं है और अब ये एकदम बिल्कुल ड्राई भी नहीं है और बिल्कुल गीली भी नहीं है, एकदम लिपटी हुई सब्जी है। तो ऊपर से सर्व करने के पहले मैंने इसमें जो मलाई का हल्का सा क्रीम था वो मैंने इसमें ऊपर से इसमें डाल दिया है। तो अब इसको देख सकते हैं आप, ये कितनी अच्छी लग रही है, देखने में भी बहुत ही सुंदर और खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। करके बताइए कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी और मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलिए, साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाइए।